हिमाचल की ये डिश ने ना मेरा दिमाग हिला दिया सच में। यामी गौतम ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि ऐसी राजमा बनाओगे ना तो आप उंगलियां चाटते रह जाओगे। जी हाँ, ये एक इंटरव्यू था जब ऋतिक रोशन और यामी गौतम की एक movie आ रही थी। तो मैंने ये इंटरव्यू हाल फिलहाल ही में देखा और मेरे माइंड में ये राजमा चढ़ गए थे क्योंकि ये क्योंकि राजमा है मेरे बहुत ही फेवरेट। तो मैंने सोचा चलो आज इनको किसी डिफरेंट स्टाइल में बनाया जाए। और यहाँ पर और यहाँ पर आप देख सकते हो काफी सारी चीजें मैंने ली थी और उसमें से मेन थी दही। जी हाँ, दही में राजमा बनने थे और बहुत ही कम पानी में ये राजमा बनने थे। पहले आपको दही लेनी है, उसमें मसाले डालने हैं जैसे कि हल्दी, नमक, मिर्ची और गरम मसाला। उन सबको डालने के बाद आपको अच्छे से मिक्स करना है और उसको रख देना है साइड। कढ़ाई में मैंने तेल रख दिया था और तेल हो चुका था काफी ज्यादा गर्म। तेल गरम हो गया था, उसके बाद मैंने डाला उसमें हींग, क्योंकि राजमा में हींग पड़ना बहुत ज़रूरी होता है वरना गैस हो जाती है। हींग पकने के बाद डाला उसमें जीरा, फिर डाले खूब सारे खड़े मसाले और ये मिर्ची। मिर्ची डालते ही ना मुझे बहुत डर लगता है और मेरे आसपास छींटे भी आ जाते हैं, I mean मेरे हाथों में या कभी फेस पर। बहुत डर लगता है मुझे खाना बनाने में, बाय गॉड। फिर मैंने डाले इसमें चॉप्ड अनियन। अनियन डालने के बाद ना जो खुशबू आती है ना, बाय गॉड, बहुत ही अच्छी लगती है। और ये रेसिपी तुरंत बनने वाली है, इसमें कोई आपको प्रेशर कुकर की ज़रूरत नहीं है और 15-20 मिनट वेट करने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको राजमा कभी ऐसे खाने और जल्दी जल्दी में बनाने हैं तो आप ये ट्राई कर सकते हो। अनियन को भुनने में लग गए थे 10 मिनट, उससे पहले ही मैंने उसमें डाल दिया था ये ग्रेवी। जी हाँ, ये ग्रेवी थी जो अभी मैंने आपको मिक्स करके दिखाई दही वाली, जिसकी ये मेन रेसिपी है। दही को मैंने प्याज के अंदर डाल दिया था और अच्छे से कर लिया था मिक्स मिक्स मिक्स। बताया गया था कि इसमें आप टमाटो नहीं डाल सकते, तो मैंने टमाटो का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं किया इस रेसिपी में, क्योंकि दही अपने आप में बहुत खट्टी होती है तो हम टमाटर नहीं डाल सकते। और यहाँ आप देखोगे कितना सुंदर कलर आ रहा है, लेकिन सच बताऊं तो उस वीडियो में ये नहीं बताया गया था कि इसको अच्छे से चलाना है। अगर बताया होता ना तो इसकी ग्रेवी और थोड़ी सी अच्छी और थिक हो जाती। फिर पाँच मिनट के बाद मैंने डाल दी अपने बॉइल्ड राजमा, और पानी कम डालने के लिए बोला था इसलिए मैंने पानी ज़्यादा नहीं डाला। अच्छे से पकाया मैंने, अच्छे से सब चीज़ों को मिक्स कर लिया और फिर रख दिया इसको हीटिंग पर कम से कम दस मिनट। दस मिनट के बाद मेरी हो गई राजमा तैयार और मैंने सोचा चलो खा भी लेते हैं कैसी बनी है, आपको भी बता ही दूंगी कि कैसी बनी है। चावल ले लिए थे, राजमा ले लिया था, ग्रेवी कम बोला था लेकिन मैंने गलती से ना पानी बहुत ज़्यादा डाल दिया था। अगर आपको हिमाचल की तरह ही खाना है ना तो प्लीज़ बहुत ही कम ग्रेवी डालना और दही को अच्छे से फेंट लेना कढ़ाई में ही, ताकि उसका कलर ही डिफरेंट आ जाए। मेरा कलर पता नहीं कैसा आया था, आप देख सकते हो कलर तो अच्छा नहीं था लेकिन खाने में बहुत यमी थी। अगर आपको दही और राजमा दोनों मिक्स करके खाना ना तो आप उसको पका भी सकते हो, दोनों का सेम टेस्ट आएगा। I hope आप ये रेसिपी ट्राई करो और मुझे कमेंट में जरूर बताना। अगर आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो, उसको, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसी वीडियोस तो मैं लाती रहती हूँ। और हाँ, इस वीडियो को लाइक भी कर देना। Bye bye, see you in the next, love you all.